नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। Fantasy Talent Hub YouTube channel में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों वीडियो में बात करेंगे आयरलैंड वुमेन्स और इंग्लैंड वुमेन्स के बीच होने वाले पहले टी ट्वेंटी मैच के बारे में। इन दोनों टीमों के बीच में जो लास्ट ओडीआई मैच खेला गया था वो आयरलैंड वुमेन ने विन किया था। हालांकि सीरीज इंग्लैंड ने विन कर ली थी, लेकिन एक मैच भी अगर आयरलैंड जीत रही तो उसने बेहतर परफॉर्मेंस किया था। अब क्या ये वो परफॉर्मेंस टी ट्वेंटी में भी दिखा पाएगी, इसके बारे में बात करेंगे। कौन कौन से मैच विनर्स प्लेयर मौजूद हैं आयरलैंड टीम के पास में, इस पर भी डिस्कशन कर लेंगे, जिससे आप एक बेहतर टीम तैयार कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले जिन लोगों ने Fantasy Talent Hub YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है, ये काम कर लीजिएगा और साथ ही साथ फाइनल टीम और फाइनल अपडेट के लिए Telegram पे ज्वाइन कर लेना, क्योंकि Telegram पर ही आपको टॉस के बाद की जो फाइनल टीम है वो मिलने वाली है। चलिए बात करते हैं सबसे पहले वेन्यू के बारे में। जिस मैदान पर यह मैच होगा वो है कैसल एवेन्यू डबलिन में। इस मैदान के ऊपर टोटल तीन टी ट्वेंटी मैचेस खेले गए हैं, जिनमें से तीनों के तीनों जो टी ट्वेंटी मैचेस है वो सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने जीते हैं। हालांकि ये मैच इंग्लैंड वुमेन्स विन कर लेगी, चाहे वो पहले बैटिंग करे चाहे सेकंड बैटिंग करे। अगर हम परसेंटेज की बातें करें तो लगभग 99% परसेंटेज है चांसेस हैं कि इंग्लैंड वुमेन्स ही मैच को विन कर लेगी। आखिरी बार इस मैदान पर जब मैचेस खेले गए थे 2012 में, तो बांग्लादेश वुमेन ने 96 बनाया था, जिसे पाकिस्तान वुमेन ने बड़ी आराम से चेस किया। इसके बाद यहाँ पे आयरलैंड वुमेन ने इक्यासी किया था, वो भी पाकिस्तान वुमेन ने चेस कर लिया था। और आयरलैंड वुमेन ने यहाँ पे 92 का स्कोर किया था, जिसे बांग्लादेश वुमेन ने चेस किया। तो कुल मिलाकर चेस करने वाली टीम ने अच्छा किया था। हालांकि जितनी भी बेहतर टीम थी उन्होंने सेकंड इनिंग में बैटिंग की है, इसका इसलिए भी आपने ये परफॉर्मेंस होते हुए देखा है। अब स्कोर करने वाले प्लेयर्स पे अगर नज़र डालें तो नंबर तीन, नंबर दो और यहाँ पे भी नंबर दो के प्लेयर, मतलब ओपनर और नंबर तीन तक आपको एक बेहतर स्कोर मिला है। सेकंड इनिंग में भी यही कुछ स्थिति आपको देखने मिली है। यहाँ पे सलमा खातून, निदादार और यहाँ पर भी निदादार ने बेहतर करके दिया। क्योंकि नॉर्मली जब हम वुमेन क्रिकेट की तरफ जाते हैं तो आपको ये देखने मिलता है कि पिच चाहे जैसा भी हो, स्पिनर्स आपको ज़्यादा विकेट निकाल कर देती हैं। तो वही स्थिति आपको यहाँ पर भी देखने मिल रही है कि स्पिनर्स का डोमिनेशन है, क्योंकि ज़्यादातर आप देखेंगे कि पाकिस्तान वुमेन के पास भी स्पिनर्स बेहतर हैं, बांग्लादेश के पास भी स्पिनर बेहतर है, चूंकि आयरलैंड के पास भी आपको स्पिनर्स ही बेहतर नज़र आ रही हैं, तो इसीलिए स्पिनर्स ही आपके लिए एक बेटर चॉइस के तौर पे रखी जाएंगी। अब बात कर लेते हैं यहाँ से दोनों टीम्स के हेड टू हेड मैचेस के बारे में। दोनों टीमों ने मिलाकर दो टी ट्वेंटी मैचेस खेले हैं और दोनों जो टी ट्वेंटी मैचेस हैं वो जीते हैं इंग्लैंड वुमेन्स ने। पिछले साल इन दोनों टीमों के बीच में जो एक टी ट्वेंटी मैच खेला गया था वो आयरलैंड वुमेन ने बनाए थे 105 रन और इंग्लैंड वुमेन्स के 6 विकेट गिरा दिए थे। हालांकि मैच इंग्लैंड वुमेन ने ही विन किया था। इस मैच में गैबी लुइस ने 36 और कैरा मूरी ने तीन विकेट निकाले थे। तो दूसरी तरफ एलिस कैप्सी का इक्यावन थे, सारा ग्लेन के तीन विकेट थे और एक्लस्टन के तीन विकेट थे। चूंकि ये तीनों प्लेयर अभी नहीं खेल रही हैं। फिर इसके पहले अगर हम देखेंगे तो 2012 में मैच खेला गया था और लगभग लगभग सारे प्लेयर्स चेंज है, तो ये रिकॉर्ड आपको देखने के लायक नहीं है, मतलब काम नहीं आ पाएगा। अब दोनों टीम्स की Playing 11 की बात करेंगे, चूंकि इंग्लैंड बिल्कुल नए प्लेयर्स के साथ में खेल रही है तो इसलिए भी जो मैचेस हैं वो आपको थोड़े बहुत टक्कर के देखने मिल रहे हैं। क्योंकि आप यहाँ पर देखेंगे यूना रेमंड, सॉरी हम आयरलैंड वुमेन्स की बात कर रहे हैं पहले, तो पहले आपको यहाँ पे यूना रेमंड मिलेंगी, इसके बाद गैबी लुइस ओपन करते हुए नजर आएंगी, नंबर तीन पे एमी हंटर और नंबर चार पे ऑर्ला मिलने वाली है। और कुल मिलाकर देखा जाए तो ये जो तीनों प्लेयर हैं इस टीम की बहुत बेहतर प्लेयर हैं। इसके बाद ली पॉल एवरेज है, आप इन्हें एवरेज में काउंट कर सकते हो। इसके बाद रेबिका, एलिना कैली और एलिस टेक्टर आपको मिलने वाली है। गेंदबाजी में इनके पास में एक फ्रेगा सेगमेंट और एमी मैगिडी, ये दोनों बेहतर गेंदबाज हैं। पावर प्ले और डेथ ओवर की अगर हम चर्चा करें तो ऑर्ला ऑर्ला का इस्तेमाल पावर प्ले में कर लेते हैं। इसके अलावा आप देखेंगे कि एमी मैगुरी आपको डेथ ओवर में गेंदबाजी करते हुए नजर आ जाती हैं और इसके बाद एवा कैनिंग और एर्लिना कैली ये भी पावर प्ले में इस्तेमाल हो जाती हैं। अब सबसे पहले अगर वेन्यू रिकॉर्ड की बात करें तो ये जो प्लेयर्स यहाँ खेल रही हैं ना, इनमें से एक भी प्लेयर ने इस मैदान पर पहले कभी कोई मैच नहीं खेला है। सीधे हम प्लेयर्स के रिकॉर्ड के बारे में बात करेंगे कि कौन-कौन सी प्लेयर्स बेहतर हैं। तो पहला नाम है यूना का, जिन्होंने टोटल मिलाकर छह अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी मैचेस खेले हैं, जिसमें टोटल बनाकर 24 रन बनाए हैं। तो सीधी सी बात है कि ये प्लेयर आपके काम नहीं आ रही है अभी। ऑफ स्पिन के सामने इन्होंने अपने 24 गेंदों में दो बार विकेट दिए हैं। अब चूंकि आपको ये देखना है कि सामने वाली टीम की तरफ से नई गेंद से गेंदबाजी कौन करता है, वहां से आपको कैट क्रॉस मिल जाती है जिनके पास में ये विकेट आने का चांस बढ़ जाएगा। नंबर दो पे आपको कौन मिलता है? नंबर दो पे है गैबी लुइस, जिनका बेहतर रिकॉर्ड है। इंग्लैंड के सामने पहले एक बार 36 रन बना चुकी हैं और 2023 से 2024 में इन्होंने 21 टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैचेस खेले हैं, जिनमें सैंतीस का बैटिंग एवरेज है, मतलब हर मैच में लगभग सैंतीस रन बना लेती हैं। पर चूंकि ज़्यादातर टी ट्वेंटी मैचेस जो हैं वो छोटी टीम्स के खिलाफ खेले होते हैं, इसलिए आपको इतना बेहतर रिकॉर्ड नजर आ रहा है। अब अगर इंग्लैंड के सामने हम काउंट करें तो ज़्यादा नहीं तो 25 के आसपास रन आप मान के चल सकते हो कि हाँ 25 से लेकर 30 तक का स्कोर एक्सपेक्टेड है जो बना सकती हैं, और तीन पचास और एक बार 100 से ऊपर का स्कोर इनके पास टोटल मौजूद है। इनको दिक्कत हो जाती है ज़्यादातर लेफ्ट आर्म मीडियम से। इसके बाद नंबर तीन पे आपको मिलती है एमी हंटर। एमी हंटर 21 पारी में 590 रन इन्होंने भी बनाए हैं। इन्होंने भी लगभग हर हर मैच में 33 रन बनाए हैं, जिसमें तीन पचास और एक बार 100 से ऊपर का स्कोर है। वही बात यहां पर आपको फिर से रिपीट नजर आएगी कि ज्यादातर मैचेस छोटी टीम्स के खिलाफ हैं।
पहले बैटिंग करते हुए इनका बैटिंग एवरेज है अड़तीस का, जिसमें तीन पचास और एक सौ है। अगर टीम पहले बैटिंग कर रही है तो इनको रखने का फ़ायदा ज़्यादा हो सकता है। कारण मैं आपको बता देता हूँ कि कुछ इस तरह की स्थिति आप देखने मिलेगी कि पहले बैटिंग करते हुए जो बैटर्स हैं आयरलैंड वुमेन्स की, वो अगर आपको 15 रन, 20 रन या 25 रन भी बनाकर दे रही हैं तो बहुत सफिशियंट स्कोर है। क्योंकि जब इंग्लैंड वुमेन्स अपनी गेंदबाजी पे आएगी, सॉरी बल्लेबाजी पे आएगी पहली इनिंग में, तो उनके गेंदबाज आपके लिए बेटर होंगे, और जब आयरलैंड वुमेन पहले गेंदबाजी कर रही होगी तो इनके गेंदबाज आपके लिए ज़्यादा बेहतर ऑप्शन होंगे। राइट आर्म फास्ट बॉलिंग इनको ज़्यादा दिक्कत देती है, जिसके सामने इनका बैटिंग एवरेज है 12 का, और ईस वोंग है अगर ये खेलती हैं तो, क्योंकि लास्ट कुछ मैचेस में हमने इनको खेलते हुए नहीं देखा है। इसके बाद है ऑरला, जो कि इस टीम की सबसे बेहतर प्लेयर हैं, जो कि आपको बैटिंग भी प्रोवाइड करेंगी, साथ में बॉलिंग भी देंगी, इसीलिए ये प्लेयर आपकी टीम में कंफर्म रहने वाली है। लेग ब्रेक के सामने इनको दिक्कतें रही हैं, और सामने वाली टीम के पास में है हैना बेकर, जो कि इस तरह की गेंदबाजी करती हैं। तो अभी हाल फिलहाल की स्थिति में कैप्टनसी की चॉइस में सबसे आगे यही है, क्योंकि बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों कर लें, ऐसी सिर्फ एकमात्र प्लेयर है दोनों टीम्स को मिला के जो कि टॉप ऑर्डर में बैटिंग भी कर रही है। इसके बाद है दोस्तों ली पॉल, टी ट्वेंटी सॉरी ओडीआईज में तो बहुत अच्छा किया था इन्होंने, 25 पारी में 18 विकेट इनके खाते में दर्ज है। लेग स्पिन इनको दिक्कत देती है, ऑफ स्पिन के सामने समस्या है, तो मैडी विलर्स और हैना बेकर इनके लिए परेशानी बढ़ा सकती हैं। इसके बाद रेबिका स्टोकल है, हाल फिलहाल की स्थिति में इनको अवॉइड करके चलना बेहतर रहेगा, क्योंकि सिर्फ 11 प्लेयर्स के जो नाम है उनको कंप्लीट करने में मदद कर रही हैं। लेग ब्रेक के सामने इनको बहुत ज़्यादा दिक्कत है। हैना बेकर के पास में बहुत अच्छा मौका है कि ज़्यादा नहीं तो तीन विकेट अपनी टीम के लिए निकाल दें। इसके बाद एर्लिन कैली, एर्लिन कैली की अगर चर्चा करें तो दोस्तों ये बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करती है। बैटिंग तो चलो इनकी बहुत नॉर्मल है, लेकिन अगर गेंदबाजी की बात करें तो ज़्यादा बेहतर रिकॉर्ड है। स्पेशली अगर आप पहले गेंदबाजी करते हुए देख रहे हैं तो आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। अगर टीम पहले गेंदबाजी कर रही तो एर्लिन कैली को टीम में रखा जा सकता है, क्योंकि ये ज़्यादा नहीं तो आपको एक विकेट निकाल कर दे जाएंगी। ऑर्थोडॉक्स के सामने इनको बैटिंग करने में दिक्कत आई है, साथ ही साथ राइट आर्म मीडियम के सामने भी, और यहाँ पे आर मैकडोनल्ड गे और कैट क्रॉस आपको मिल जाती हैं। इसके बाद एलिस टेक्टर, यहाँ पे आपको ज़्यादा परेशान नहीं होना है, क्योंकि अब हम यहाँ से कुछ सेलेक्टेड प्लेयर्स की तरफ ही जाएंगे। एक एवा गेमी एवा कैनिंग है जिन्होंने 27 पारी में महज 13 विकेट निकाले हैं। फ्रेया सेगमेंट ने जो रिसेंटली ओडीआई मैचेस खेले थे, लास्ट दो ओडीआई मैचेस में काफ़ी अच्छी गेंदबाजी की, दो दो विकेट निकाल कर दिए। अब लेकिन अंतर इतना है कि ये मैच पचास ओवर का नहीं है जहां पर दस ओवर करने का मौका मिलेगा, चार ओवर करने का मौका मिलेगा। अब उन चार ओवर में क्या विकेट निकाल सकती हैं? तो दोस्तों इसके लिए हम टॉस पर थोड़ा डिपेंड करेंगे, पिच पर डिपेंड करेंगे। तो अभी हाल फिलहाल की स्थिति में आप इनको ऑप्शनल के तौर पे शामिल कर सकते हो, मतलब अगर आप रिस्क ले रहे हो कुछ प्लेयर्स पे तो ऐसे में आप ट्राई कर सकते हो, वो भी कब, जब टीम पहले गेंदबाजी कर रही हो। और अंतिम नाम है एमी मैगुइरी का, जिन्होंने चार पारी में एक विकेट निकालकर अपनी टीम को अभी तक प्रोवाइड किए हैं। अब बात करें इंग्लैंड वुमेन्स की। इंग्लैंड वुमेन्स के पास में आपको टॉप ऑर्डर में मिलेंगी टैमी बीमोंट, साथ में ब्रॉनी स्मिथ, फिर है एरमाटाइज और इसके बाद है स्कोफील्ड और इसके बाद जॉर्जिया एडम्स स्मेल और गेंदबाजी में देखेंगे मेडी विलर्स, गे, ईसवोंग, कैट क्रॉस और हैना बेकर। अब सबसे पहले आपको गेंदबाजी करते हुए पावर प्ले में नजर आ सकती हैं कैट क्रॉस। अगर ईसवोंग खेलेंगी तो ये भी रहेंगी और डेथ ओवर में भी आपको यही नजर आने वाली है। अब सबसे पहले वेन्यू रिकॉर्ड के वेन्यू रिकॉर्ड तो खैर अवेलेबल है ही नहीं, क्योंकि इन इस मैदान पे टोटल तीन मैचेस खेले गए और तीनों मैचेस में आयरलैंड के साथ में इंग्लैंड तो थी ही नहीं और आयरलैंड के भी जो प्लेयर्स थे वो पुराने थे। अब यहाँ पे देखिएगा टैमी बीमोंट पहला नाम है, एक मैच ओडीआईज में डेढ़ सौ बनाकर आई है, मतलब बैटिंग की तरफ से तो कोई समस्या रहेगी नहीं। चौदह पारियों में 410 रन और 31 का बैटिंग एवरेज और तीन बार 50 से ऊपर का स्कोर है। ऑफ स्पिन जो है इनके लिए थोड़ी परेशानियां बढ़ाती है, जिसके सामने इनका बैटिंग एवरेज महज 17 का है। इसके बाद अगला जो नाम है वो है ब्रॉनी स्मिथ का। ब्रॉनी स्मिथ ने ना ओडीआईज में ऐसा कुछ बहुत कमाल किया और टी ट्वेंटी रिकॉर्ड भी इनका कुछ खास नजर आ नहीं रहा है। छह पारी में सत्तावन रन है। राइट आर्म मीडियम ने इनको दिक्कत दी है, तैंतीस गेंदों में चार बार आउट हो चुकी हैं और यहाँ पे आपको मिलती हैं ऑर्ला जो कि बेहतर कर रही हैं और साथ में एवा है। इसके बाद में होली है, होली ने एक पारी में एक रन का स्कोर किया है, हाल फिलहाल की स्थिति में इनको छोड़ के चल रहा हूँ मैं। फिर है स्कोफील्ड, दोस्तों चौंतीस का बैटिंग एवरेज है जिसमें चार बार पचास से ऊपर का स्कोर है। टी ट्वेंटी आईज में इन्होंने काफ़ी बेहतर किया है, तो हाल फिलहाल की स्थिति में इनको रख के चल सकते हैं। ये इनका डोमेस्टिक का रिकॉर्ड है, अंतर्राष्ट्रीय रिकॉर्ड नहीं है। इसके बाद है जॉर्जिया जो कि आपको 19 का बैटिंग एवरेज प्रोवाइड करती है, साथ में 13 विकेट भी इन्होंने निकाले हुए हैं। अब आपको राइट हैंड बैटिंग के साथ में राइट आर्म मीडियम गेंदबाजी देती हैं, पहले बैटिंग करते हुए एक बार 50 से ऊपर का स्कोर ये कर चुकी हैं। और इसके बाद अगला नाम है स्मेल का, विकेट कीपर है। विकेट कीपर में हम सामने वाली टीम के विकेट कीपर के साथ में चल रहे हैं क्योंकि वो टॉप ऑर्डर में बैटिंग कर रही है, ये थोड़ा सा नीचे आ रही है। हालांकि इनके पास में परफॉर्मेंस करने का मौका ज़्यादा है क्योंकि अगर सामने वाली प्लेयर गलती से भी ज़ीरो पर आउट हो गई, गलती से भी अगर ज़ीरो पर आउट हो गई तो ये आपको बिना कुछ करे भी 16 से 20 पॉइंट दे सकती हैं, क्योंकि कैचेस के ज़्यादा मौके इन्हीं के पास आएंगे उस प्लेयर के मुकाबले, क्योंकि आपको पता है कि विकेट स्वाभाविक सी बात है कि आयरलैंड वुमेन के ज़्यादा जाएंगे, इसीलिए स्टंप के मौके, कैचेस के मौके जो ज़्यादा हैं वो इंग्लैंड वुमेन के विकेट कीपरिंग के प्लेयर के पास में ही मिलने वाले हैं। मैडी विलर्स पंद्रह पारी चौदह विकेट्स हैं, डेथ ओवर में कुछ एक आधे ओवर करते हुए आप इन्हें देख पाएंगे।
इसके बाद अगला नाम है आर मैकडोनल्ड गे, जिन्होंने 38 इनिंग में 34 विकेट निकाले हैं। दोनों इनिंग्स का रिकॉर्ड इनका बहुत बढ़िया है। और इसके बाद अगला नाम है ईस वोंग का। ईस वोंग अगर खेलती हैं तो इनको हमने आईपीएल में, वुमेन आईपीएल में खेलते हुए देखा है, काफ़ी बेहतर इन्होंने परफॉर्मेंस दिया है। छः विकेट निकाले हैं पहले गेंदबाजी करते हुए, सेकंड गेंदबाजी करते हुए एक विकेट है। कैट क्रॉस चौदह पारी आठ विकेट है, उतना बेहतर रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन जो पहली पारी में इन्होंने पहले ओडीआई मैच में जो छः विकेट मारे थे डेथ ओवर की गेंदबाजी की वजह से, उस वजह से काफ़ी सारे लोग इनको वाइस कैप्टन ट्राई कर रहे हैं। अगर टीम पहले गेंदबाजी कर रही है तो आप ट्राई कर सकते हो। इसके बाद हैना बेकर है, एक बत्तीस पारी में इक्कीस विकेट इनके पास है, पहले गेंदबाजी करते हुए दस, सेकंड करते हुए ग्यारह विकेट है। कैप्टन वाइस कैप्टनसी की अगर बात करें तो बीमोंट, ओरला और कैट क्रॉस ये अधिकतर लोगों की चॉइस में शामिल होंगी। इसके बाद ई लैम और मेडी विलर्स हैं जिन पर भी लोगों की नज़रें बनी रहेंगी। चलिए टीम कॉम्बिनेशन की बात करते हैं ज़रा। यहाँ पे देखिएगा, एमी हंटर है, टैमी बिमोंट है, एच एम, इसके बाद हैना है, जी लुइस, मैकडोनल्ड गे, एमिली केल के, के विलर्स, इसके बाद एडम्स, ओरला, बेकर और कैट क्रॉस है। कैप्टन वाइस कैप्टन हाल फिलहाल में ये है, लेकिन अगर टीम में कुछ बदलाव होता है तो वो मैं आपको Telegram पे क्लियर कर दूंगा। Telegram का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मैंने दिया हुआ है, जाकर क्लिक करके ज्वाइन कर लेना। और दोस्तों ध्यान रखिएगा, this game may be habit forming और financially risky, so please play responsibly. मिलते हैं आप लोगों से अपनी अगली वीडियो में एक बार फिर, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय महाकाल।